सो हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब। आज हम लोग जैव प्रक्रम के दीर्घ उत्तर प्रश्न को डिस्कस करेंगे और पहला सवाल यह है कि मानव मूत्र की विधि का वर्णन करें अथवा मनुष्य के उत्सर्जन तंत्र का सचित्र वर्णन करें। तो हम लोग जानते हैं कि उत्सर्जन तंत्र, उत्सर्जन क्या होता है कि शरीर से अपशिष्ट पदार्थों को छान कर बाहर निकालना, शरीर से बेकार चीज़ों को बाहर कर देना उत्सर्जन होता है। और उत्सर्जन करने के लिए जिस सिस्टम का प्रयोग किया जाता है, जो हेल्प करते हैं, जो एक तंत्र सिस्टम बैठा रहता है, उसको हम लोग उत्सर्जन तंत्र कहते हैं। यानी ऐसा तंत्र जिसमें उत्सर्जन की प्रक्रिया होता है उसे हम लोग उत्सर्जन तंत्र कहते हैं। अब उत्सर्जन तंत्र या उत्सर्जन होने में किसका मेन अहम रोल होता है, तो वृक्क, जिसको हम किडनी कहते हैं, एवं इसके अनेक सहायक अंग और इसके जो हेल्पफुल टूल्स होते हैं या हेल्पफुल पार्ट्स होते हैं वो मनुष्य के उत्सर्जन तंत्र को कहते हैं। यानी वृक्क और उनके सहायक अंग से मिलकर मानव उत्सर्जन तंत्र का निर्माण होता है, ये उनको लोग मानव उत्सर्जन तंत्र कहते हैं। तो वृक्क उत्सर्जन तंत्र का एक प्रमुख अंग है जो केवल उत्सर्जी पदार्थों को उपयोगी पदार्थों से छान कर अलग करता है। तो वृक्क का काम क्या होता है, उत्सर्जन तंत्र का एक प्रमुख अंग है और वह उत्सर्जी पदार्थों को उपयोगी पदार्थों से छान कर अलग करता है। तो वृक्क का रंग क्या होता है, भूरे रंग का होता है और उसका आकार संरचना सेम के बीज का आकार का होता है। फिर वृक्क के स्थान को बताया गया कि वृक्क जिसके आकार सेम के बीज के आकार का होता है और वह उदर गुहा में केशरूप दंड के दोनों तरफ होता है। प्रत्येक वृक्क की लंबाई जो लगभग लंबाई होती है वह टेन सेंटीमीटर होती है, चौड़ाई सिक्स सेंटीमीटर और मोटाई टू पॉइंट फाइव सेंटीमीटर होती है। यकृत की वजह से दायां वृक्क का बाहरी किनारा उभरा होता है, इसकी वजह से, यकृत की वजह से, और जबकि भीतरी जो किनारा होता है वह धंसा होता है, जिसे हम लोग क्या कहते हैं, हाइलम कहते हैं। और इसमें से मूत्र नलिका निकलती है। मूल नलिका जाकर एक पेशीय थैले जैसी संरचना में खुलती है, जिसे हम लोग मूत्राशय कहते हैं। तो फ्रेंड्स को हम लोग देखते हैं फिगर में दिखता कैसा है ये। तो ये हो गया हम लोग मानव उत्सर्जन तंत्र का सचित्र वर्णन। और ये आप देख सकते हैं कि ये बायां वृक्क धमनी है, ये वाला जो पोर्शन है, और ये हो गया आपका बायां वृक्क, ये आपका हो गया बायां वृक्क, ये हो गया आपका बायां वृक्क सिरा, ये जो हो गया बायां वृक्क सिरा, ये हो गया आपका महाधमनी, ये जो पोर्शन हो गया ये हो गया आपका मूत्राशय, ये मूत्राशय हो गया, और ये आपका हो गया मूत्र मार्ग, ये जो पोर्शन है ये हो गया महाशिरा, तो फ्रेंड्स, आपको ये डायग्राम बनाना होता है जिसमें आपको कम से कम चार टू पाँच मार्क्स दिए जाते हैं। फिगर बहुत Important है, इसको अच्छे से बार बार प्रैक्टिस करके अपने मन में उतार लीजिए ताकि बनाने में आसान। उनके जो पार्ट्स हैं उनको याद कर लीजिएगा, जैसे बाएं वृक्क धमनी कहाँ पे है, बाएं वृक्क कहाँ पे है, बाएं वृक्क शिरा कहाँ पे है, महाधमनी कहाँ है, बाएं मूत्रवाहिनी कहाँ है, महाशिरा कहाँ है, मूत्राशय कहाँ है, मूत्र मार्ग हम लोग किस पार्ट को कहते हैं। तो यहाँ तो आप देख सकते हैं ऐसे करके बनाना होगा और इस जगह पे छोटा सा ऐसा कर देना है। मेन पार्ट, मेन हिस्सा आपका ये है, इसको आपको बार बार प्रैक्टिस करके इस पे स्किल लाना होगा ताकि तुरंत आप इसको बना सके और मानव उत्सर्जन तंत्र से कुछ मार्क्स गेन कर सके। धन्यवाद।